Welcome to RAJAN ITI YouTube channel. Myself Riya Singh. मैं यहाँ पे पिछले वीडियो में आप लोगों ने थर्टी नंबर तक क्वेश्चन देखा था। यहाँ पे आज हम फिर आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेके आए हैं। तो आप लोग को ये sewing technology, fashion designing and dress making के लिए है, तो आप लोग इससे पढ़ के अपने अच्छे से Cits exam की प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, निम्नलिखित में से कौन सा पहिए का अंकन करने का उपयोग है? तो कौन सा पहिए का अंकन करने का उपयोग है? फर्स्ट माप लेना, सेकंड मार्कर बनाना, थर्ड मार्कर स्थानांतरित करना एंड फोर्थ इनमें से कोई भी नहीं। तो हमारा क्या है यहाँ पे, हमारा यहाँ पे हो जाएगा ट्रांसफरिंग मार्कर, मीन्स कि मार्कर स्थानांतरित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन एक इंच टेप में प्रत्येक इंच के बीच में विभाजन होते हैं, मीन्स कि एक इंच टेप में जो प्रत्येक इंच होता है उसमें कितनी लाइनें होती हैं? दो, तीन, चार या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो ये राइट आंसर यहाँ क्या होगा, इनमें से कोई भी नहीं। जबकि हमारे इंच टेप को आप जब गिनती करोगे तो हर इंच में आठ इंच में वो विभाजन होता है। जैसा कि आप लोग को मैं बता दूँ कि हमारे ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, न्यू बैचेस, तो जिसको भी ज्वाइन करना है वो ज्वाइन कर सकते हैं। वो ज्वाइन करने के लिए इस नंबर पर कांटेक्ट करें, nine zero six zero five eight two eight four two. इस नंबर पे आप कॉल करके हमारी ऑनलाइन क्लासेस की तैयारी के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित में से कौन सा डर्निंग की प्रक्रिया की आवश्यकता है? तो फर्स्ट है हमारा फटा हुआ कपड़ा, सेकंड जला हुआ कपड़ा, थर्ड छोटा सा छेद and fourth none of this. तो हमारा क्या हो जाएगा थर्टी थ्री का right answer torn cloth, means कि फटा हुआ कपड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत इस्त्री के निम्नलिखित में से कौन सा आयरन का उपयोग नहीं होने पर इसे रखने के लिए इस्तेमाल किया जाना चाहिए? तो कौन सा इस्तेमाल किया जाना चाहिए? Question number first butt, second bag, third heel and fourth none of this. तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर हमारा हील हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सिम शुरू करने और रोकने के दौरान टेक ऑफ लीवर निम्नलिखित में से किस दिशा में होना चाहिए? तो जब हम सिलाई शुरू करते हैं और उसको लास्ट के दौरान हमें कौन सा दिशा में होना चाहिए? तो फर्स्ट है हमारा highest, second lowest, third middle and fourth none of this. तो हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमें हाईएस्ट दिशा में होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द गर्मी के कपड़े, गर्मी के द्वारा कपड़े पर क्रीज को हटाने के लिए बिजली की इस्त्री के प्रयोग में क्या करते हैं? तो हम बिजली की इस्त्री के प्रयोग में हम क्या करते हैं, आयरनिंग, प्रेसिंग, फोल्डिंग, स्टैंपिंग। तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, हम क्या करते हैं, इस्त्री करते हैं, मीन्स की आयरनिंग करते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम। सुरक्षा विचारों के मुताबिक सुइयों को कभी बजी कहाँ नहीं रखना चाहिए? मतलब कि हमें कहाँ नहीं रखना चाहिए, कहाँ कहाँ मतलब हमें अपनी सेल्फ, मतलब अपने सेल्फ केयर के लिए हमें जो सुई है वहाँ वो हमें कहाँ नहीं रखना चाहिए। तो स्किन पे रखनी चाहिए, माउथ पे, ईयर्स पे, ऑल ऑफ this. तो मतलब कि हमें स्किन पे तो रखनी नहीं चाहिए, क्यों जाहिर सी बात है सुई, क्योंकि वो हमें धंस सकता है। माउथ, मुंह पे भी नहीं रखना चाहिए, ईयर कान में भी नहीं रखना चाहिए कि वो गड़ जाएगा हमें। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ this, means कि हमें इनमें से कहीं भी नहीं रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मंच शो के लिए सभी कपड़ों और परिधानों को संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो क्या प्रयोग किया जाता है हमारा यहाँ पे? First notion, second magazine, third stock, fourth props. तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर प्रॉप्स। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा कोई भी वस्त्र पहनते समय उपयोग नहीं किया जाता है? तो कौन सा नहीं उपयोग किया जाता है कपड़े पहनते वक्त? तो button, needle, thumb pin, safety pin. तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे थर्टी नाइन का राइट आंसर थर्ड। हम क्या करते हैं, थंब पिन का यूज नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पे है, निम्नलिखित उपकरण में से कौन सा आमतौर पर मापने के लिए उपयोग किया जाता है? तो कौन सा उपयोग किया जाता है? तो फर्स्ट है हमारा measuring tape, second ruler, third scale and fourth all of this. तो हमारा क्या हो जाएगा इसमें से हम नाप मापने के तौर पे क्या करते हैं, ये सारे चीज़ का यूज करते हैं। हम नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। फोर्टी वन, निम्नलिखित में से कौन सा कपड़ा दबाने का उपयोग है? तो कौन सा कपड़ा दबाने का उपयोग है? <clears throat> धागा गाइंडिंग, उंगलियों की रक्षा, कपड़े की रक्षा, इनमें से कोई भी नहीं। तो हमारा क्या हो जाएगा इसमें, हम कपड़े की रक्षा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आमतौर पर कपड़े काटने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो आमतौर पर जो जनरली हम जो सीजर का यूज करते हैं वो किसका उपयोग करने के लिए करते हैं, मतलब उसमें हम किसका उपयोग किया जाता है? तो first needle, second pin, third है हमारा cutter and fourth none of this. तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे फोर्टी टू का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, जनरली हम कटर का यूज करते हैं। ओके, चलिए फोर्टी थ्री क्वेश्चन, आमतौर पर कपड़े काटने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो आमतौर पर जनरली जो हम किसका उपयोग करते हैं हम, तो यहाँ पे scissor, pinking shears, craft rippers and none of this. तो फर्स्ट हमारा सीजर नॉर्मली जो कैंची होती है, पिंकिंग सीजर मतलब कि क्या होता है जो कटावदार होती है, जो कि हम जनरली डेकोरेट वगैरह करने के लिए हम यूज करते हैं इस कैंची का। थर्ड हमारा क्राफ्ट रिपर, हम आरा वगैरह तो यूज नहीं करते हैं। एंड फोर्थ है हमारा नॉन ऑफ this, इनमें से कोई भी नहीं। <clears throat> तो जो हम जनरली तौर पे जो हम यूज करते हैं वो हम क्या करते हैं, सीजर का यूज करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा स्पूल पिन का उपयोग है? तो स्पूल पिन का उपयोग क्या है इसमें? धागा भंडारण, सुई भंडारण, मापने के उपकरण का भंडारण and fourth none of this, इनमें से कोई भी नहीं। तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे स्टोरिंग थ्रेड, जहाँ पे हम धागा भंडारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। कोरल ड्रॉ में ऑब्जेक्ट को चुनने और अचयनित करने के लिए निम्न में से कौन सा टूल उपयोग किया जाता है? तो कौन सा टूल हम उपयोग करते हैं? तो Bezier tool, free hand tool, third shape tool and fourth pick tool. तो हमारा क्या हो जाएगा फोर्टी फाइव का right answer pick tool. Okay, चलिए फोर्टी सिक्स हम स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ट्यूब मीटर का उपयोग करके मापा जाता है? तो ट्यूब मीटर का उपयोग किस लिए किया जाता है? तो फैब्रिक कलर को नाप मापने के लिए, या फिर fabric length, third fabric thickness and fourth none of this. तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, हम कपड़े की लंबाई मापने के लिए यूज करते, तो हम क्या करते हैं, कपड़े की लंबाई मापने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। चलिए फोर्टी सेवन, सुई क्लैंप का उपयोग निम्नलिखित में से कौन सा है? तो सुई क्लैंप का उपयोग निम्नलिखित में से कौन सा है? तो फर्स्ट हमारा है धागे को थामे रखना, सेकंड सुई को थामे रखना, थर्ड बॉबिन को थामे रखना एंड फोर्थ सुई स्टैंड। तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सुई को थामे रखना, मीन्स की होल्डिंग नीडल। चलिए फोर्टी एट आते हैं हम। सिलाई मशीन में हम कहाँ पे थे, फोर्टी एट पे। सिलाई, हाँ, सिलाई मशीन में निम्नलिखित में से कौन सा हाथ संचालित घटक है? तो first pedal, second pressure, third hand wheel and fourth none of this. तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, हमारा फोर्टी एट का राइट आंसर क्या होगा हमारा, हैंड व्हील। क्या होगा हमारा, हैंड व्हील, ठीक है। चलिए फोर्टी नाइन आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सिलाई मशीन का हिस्सा नहीं है? तो इसमें से सिलाई मशीन का हिस्सा कौन सा नहीं है? Pressure foot, second seam gauge, third hand wheel, fourth none of this. तो हमारा क्या हो जाएगा फोर्टी नाइन का राइट आंसर, इसमें से सीम गेज जो है वो हिस्सा नहीं है। चलिए नंबर फिफ्टी, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सिलाई के दौरान आगे पीछे स्थानांतरित छोटे धातु घटकों को संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो क्या प्रयोग किया जाता है हमारा यहाँ पे? First needle bar, second bed, third feed dog and fourth slider plate. तो हमारे यहाँ पे क्या है, फिफ्टी का राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, थर्ड, मीन्स कि फीड डॉग। तो ऐसे ही हमारे ऑनलाइन क्लास अगर जिसको भी ज्वाइन करनी है तो न्यू बैचेस स्टार्ट हो चुकी हैं, उसमें चैप्टर वाइज डीपली सब कुछ पढ़ाया जाएगा आप लोगों को, एमसीक्यू सारे सॉल्व करवाए जा रहे हैं, बुक्स पढ़वाई जा रही हैं, जिससे कि आप आसानी से सह आसानी से हम आशा करेंगे, उम्मीद भी करेंगे कि सभी का Cits exam निकल जाए। Then thank you आप सभी का।